नमस्कार, स्वागत है आपका TV KA PATAKA में। दोस्तों, Tunisha के केस में आ गई है बहुत बड़ी अपडेट। अब एक और रिश्ते का खुलासा हुआ है। जी हाँ, क्या Sheezan के अलावा कोई और भी था Tunisha की जिंदगी में? चलिए बताते हैं आपको पूरी खबर TV KA PATAKA की इस रिपोर्ट में। पर उससे पहले जरूर सब्सक्राइब करें TV KA PATAKA को, जिससे आपको पता चले टेलीविजन इंडस्ट्री की हर खबर। दोस्तों, Sheezan Khan के वकील ने अब एक बड़ा खुलासा किया है। ब्रेकअप के बाद, यानी कि Sheezan से अलग होने के बाद, Tunisha की जिंदगी में एक और शख्स आया था। उसका नाम था अली। और इस शख्स से ही Tunisha ने सुसाइड करने से पहले 15 मिनट पहले बात की थी। जी हाँ, tunisha sharma के सुसाइड केस में आज मुंबई के कोर्ट में सुनवाई हुई और इस दौरान ही बहुत बड़ा खुलासा हुआ। ये बताया गया कि Sheezan से अलग होने के बाद Tunisha की जिंदगी में अली नाम का एक शख्स आया था और इस शख्स से ही Tunisha ने अपनी जिंदगी के आखिरी 15 मिनट में बात की थी। Tunisha के साथ अली के रिलेशनशिप की खबर Tunisha की मां को भी थी। खुद Sheezan के वकील शैलेंद्र मिश्रा ने इस बात का खुलासा किया कि Sheezan से ब्रेकअप के बाद tunisha sharma ने डेटिंग ऐप टिंडर ज्वाइन कर लिया था और यहीं पर उनकी अली नाम के एक लड़के से बातचीत हुई। Tunisha उसके साथ डेट पर भी गई थी। Tunisha ने 21 से लेकर 23 दिसंबर तक अली से बात की थी। 23 दिसंबर को Tunisha ने अली के फोन से अपनी मां को वीडियो कॉल भी किया था और मां को भी अली से मिलवाया था। यहां पर हम आपको बता दें कि दुनिया को छोड़ने से 15 मिनट पहले Tunisha ने अली से वीडियो कॉल पर बात की थी। तो ऐसे में Sheezan नहीं बल्कि अली उस समय एक्ट्रेस के टच में था। इसके साथ साथ Sheezan के वकील ने एक और खुलासा किया है। जी हाँ, उन्होंने बताया कि Tunisha ने अपने को-स्टार और दोस्त पार्थ को बताया था कि वो अपनी लाइफ में काफी ज्यादा परेशान हैं और उन्होंने पार्थ को रस्सी भी दिखाई थी, जिससे इस बात का इशारा हो रहा था कि Tunisha suicide करने के बारे में सोच रही थी। जब Sheezan को इस बारे में पता चला था तो उन्होंने Tunisha के परिवार को कांटेक्ट भी किया था और इस बारे में बताया भी था। साथ ही साथ Sheezan ने Tunisha को घर वालों को उनका ख्याल रखने के लिए भी कहा था। साथ ही साथ आपको ये पता होना भी बहुत जरूरी है कि Sheezan के वकील ने एक और खुलासा किया कि Tunisha कुछ ऐसी मेडिसिन ले रही थी जो कि काफी खतरनाक हैं और इन दवाइयों को बिना डॉक्टर के परमिशन के, बिना डॉक्टर की एडवाइस के नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, Tunisha के केस में यह अभी तक का सबसे बड़ा खुलासा है। क्या लगता है आपको, आखिर कौन है अली? क्या अली की वजह से Tunisha ने अपनी जान दी है? कमेंट्स में आप अपनी राय हमें जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।